sports से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
आईपीएल का पहला हफ्ता खत्म हो चुका है और आज आमने सामने होगी डिफेंडिंग चैंपियंस मुंबई इंडियंस और सनराइजर्स हैदराबाद। टूर्नामेंट अभी भी जवान ही है क्योंकि शुरुआती दौर है और सनराइजर्स हैदराबाद को ये पता होगा कि अगर आपने शुरुआत में ख़राब परफॉर्मेंसेस करी तो वो आगे चल के काफ़ी दिक्कतें दे सकता है, क्योंकि उन्होंने पिछले सीज़न भी ऐसे भागते दौड़ते आखिरी मोमेंट पे ही प्लेऑफ्स के लिए क्वालिफाई किया था। पर उनको ये भी याद होगा उन्होंने प्लेऑफ्स के लिए क्वालिफाई करने के लिए मुंबई इंडियंस को ही एक करारी 10 विकेट से शिकस्त दी थी। पर सीज़न बदल गया है और मुंबई इंडियंस हमें पता है कि वो क्या काबिलियत रखते हैं, पिछला सीज़न जीते थे और एक ख़राब शुरुआत हुई थी उनकी, पर उस ख़राब शुरुआत के बावजूद उन्होंने मैच आखिरी बॉल तक ले गए थे रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के अगेंस्ट। और दूसरे मैच में एक और उनका जो स्कोर था वो बहुत ज़्यादा नहीं था, पर उसके बावजूद उन्होंने कोलकाता नाइट राइडर्स को हरा दिया। अब सनराइजर्स हैदराबाद के लिए ये सीज़न बहुत अच्छी शुरुआत लेकर नहीं आया। पिछला मैच जो मानेंगे कि उनको जीतना चाहिए था, पर वो हार गए। अब उनको अपना टीम कॉम्बिनेशन भी देखना है। कॉम्बिनेशन की अगर हम बात करें तो DAFA News पे आप भी बहुत सारे कॉम्बिनेशंस बना सकते हैं कि जी कौन इस मैच में सबसे ज़्यादा छक्के मारेगा, या आप बताइए कि सनराइजर्स हैदराबाद का खुद का बैटिंग या टीम कॉम्बिनेशन क्या होना चाहिए। क्या केन विलियमसन को इस इस मैच में जगह मिलेगी? अब मुंबई इंडियंस का तो सारे प्लेयर्स उनके अवेलेबल हैं और most likely Mumbai Indians same side के साथ जाएगी जो उन्होंने पिछले मैच में खेली थी, क्योंकि मुंबई इंडियंस इस बात पे विश्वास नहीं करता है कि बहुत ज़्यादा फेरबदल हो। तो इंजरी, अगर कोई इंजरी कंसर्न्स नहीं है, कोई हल्के फुल्के निगल नहीं है, तो मुंबई इंडियंस की जो 11 है वो ऑलमोस्ट सेम दिखती है। पर देखना ये होगा कि हैदराबाद क्या करता है, क्या वो वापस केन विलियमसन जो उनके एक्सपीरियंस्ड बैट्समैन हैं उनको लेकर आते हैं मिडिल ऑर्डर में। और मनीष पांडे, हालांकि उन्होंने दो इनिंग्स ऐसी खेली हैं जिनमें उनके अगे उनके नाम के सामने रन लगे हुए हैं, पर वो सीनियॉरिटी अगर हम देखें, वो एक्सपीरियंस जो है वो इवेंचुअली जीत में तब्दील नहीं कर पाए। मनीष पांडे की मैं आपको एक हल्का फुल्का एक स्टार्ट बताता हूँ। आज तक मनीष पांडे ने पिछले अगर आप तीन चार साल के सीज़न देखें तो मनीष पांडे ने 10 बार ऐसा हुआ है कि 50 से ज़्यादा बार 50 से ज़्यादा रन बनाए हैं, पर उन 10 में से 8 बारी वो हैदराबाद को जिता नहीं पाए हैं। तो ये देखना होगा, मनीष पांडे को खुद ये चीज़ रियलाइज़ करनी पड़ेगी कि कहाँ वो इस में लैक कर रहे हैं। पर ये मुकाबला बड़ा है क्योंकि मुंबई इंडियंस और सनराइजर्स हैदराबाद, मुंबई इंडियंस चाहेगा कि यार वो जो बोलते हैं कि उनकी धीमी स्टार्ट होती है, उसको वो बोलें कि यार छोड़ो, इस बार अब टेक ऑफ करते हैं। वहीं सनराइजर्स हैदराबाद को वो पहली जीत का अभी भी इंतज़ार है। आप लोग प्रिडिक्ट कीजिए, DAFA News पे जाइए, बताइए कि पावर प्ले में क्या स्कोर हो सकता है अगर मुंबई इंडियंस और हैदराबाद के बीच ये मैच हो रहा है, क्योंकि दूसरी दोनों तरफ पावर हिटर्स हैं। डेविड वार्नर अगर यहाँ पर हैं तो वहाँ पे आपके पास क्विंटन डिकॉक भी हैं, रोहित शर्मा है, रिद्धिमान साहा की जगह बनती है इस ग्यारह में। चार फॉरेन प्लेयर्स क्या हो सकते हैं सनराइजर्स हैदराबाद के, क्योंकि चेन्नई में होना है ये मैच और हमने देखा है कि विकेट जो है, एक तो ड्यू का थोड़ी बहुत दिक्कत दे रहा है, प्लस विकेट जो है दूसरी टीम जब चेज कर रही है तो विकेट स्लो होता जा रहा है, इसलिए रन और शॉट मारना थोड़ा डिफिकल्ट भी होता है। तो क्या इस बार टॉस जीत के टीम पहले बल्लेबाजी करना चाहेगी? I think ये बहुत सारे सवाल हैं, बट uh, सवाल DAFA News पे भी बहुत सारे हैं। अगर आप जवाब देते हैं तो आपके पास मौका है बहुत सारे रिवॉर्ड्स जीतने का। इंटरेस्टिंग मैच होगा और हैदराबाद के लिहाज से ये बहुत बड़ा मैच हो सकता है उनके लिए। तो आप लोग DAFA News पे जाइए और प्रेडिक्शंस कीजिए।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।